गुड इवनिंग एवरीबॉडी, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। पता है लेट हो गई, माफ़ी उसके लिए, जल्दी से पहुंचते हैं और मैच स्टार्ट करते हैं। कल का रिजल्ट बहुत बढ़िया था। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिले ना मिले, लेकिन डिस्क्रिप्शन में ज़रूर होगा, पहुंच जाना वहां से FantasyArena पे। CSK versus DC, ये मैच है दो कीपर्स के बीच में, एक जो रिटायर हो चुका और एक जिसने उसकी जगह ली है। तो बड़ा इंटरेस्टिंग, जैसे रवि शास्त्री ने भी ट्वीट किया था कि बड़ा ही इंटरेस्टिंग स्टंप के पीछे का जो सिनेरियो होने वाला है ना, जो लोग बात करते हैं, सुनना ज़रूर। मैच बढ़िया होने वाला है, हो रहा है किसी के भी होम ग्राउंड पे नहीं, यानी वानखेड़े में, जहाँ पे रन की भरमार होती है नॉर्मली सिनेरियो में। लेकिन क्या हुआ है सबकी बात करेंगे। वीडियो लाइक करके आगाज़ करना ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, आपको बस इतना बताने के लिए कि क्या कर सकते हो, क्या मैंने मेहनत करके जो चीज़ें आपके सामने रखूँगा वो टाइम कम ज़रूर है, मेहनत कम नहीं है, ये ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं। वेदर बढ़िया है। लास्ट वीक आंसर था, दो थे एक्चुअली, मैंने एक पूछा तो, तो जिसने भी इन दोनों में से किसी एक का नाम लिखा पूरा, पहला और दूसरा नाम, उसका आंसर सबसे पहले हरिचंदन त्रिपाठी जी और रेवंत तेजावतु जी ने कॉन्ग्रेचुलेशन। अगर आप भी अपना नाम देखना चाहते हो, ये बता दो शिखर धवन कितनी बॉलें खेलने वाले हैं और most number of centuries in IPL किस बंदे ने बनाई है, किस प्लेयर ने बनाई है, ये बताना है। हैशटैग यूज़ करना है CSK versus DC और हैशटैग GLT family. कुछ प्री मतलब heads up information, Anrich Nortje, Kagiso Rabada, Axar Patel, Lungi Ngidi नहीं खेल रहे हैं आज, क्लियर कट। दूसरी, CSK पिछले साल बहुत स्लोएस्ट था अपने पावर प्ले में और मिडिल ओवर में, उसके लिए उन्होंने क्या किया है वो मैंने कहाँ बात करी स्क्वाड एनालिसिस में। तो CSK और DC का जिसने स्क्वाड एनालिसिस देखा, जिसने कल स्क्वाड एनालिसिस देखा होगा हर्षल पटेल का पॉइंट, अगर आप इंस्टाग्राम पे हो जहाँ लास्ट मिनट पे टीम आती है, mayankglt सर्च करो या FantasyArena टेलीग्राम पे आ जाओ, वहीं आपको पता लग जाता है। तो वो आखिरी पाँच मिनट में जो जो भी मुझे लगता है मैं सब बता देता हूँ। और कल हर्षल पटेल का एक, एक ही Differential Pick मेंशन किया था और वो पाँच विकेट ले गया। तो रोज़ रोज़ नहीं होगा, लेकिन जिस दिन होगा उस दिन आप बड़ा ही जीतोगे, जैसे कल काफ़ी लोग करके आए हैं, तो बधाइयाँ उन सबको भी। अब हमने एक नया ट्रेंड चालू करा, हर साल हम कुछ अलग करते हैं। इस साल हम क्या देख रहे हैं कि जो भी टीम अपना पहला मैच खेलती है आईपीएल में वो कैसा खेल रही है। तो मुंबई का कल एनालिसिस करा, आज हम देखते हैं जरा दिल्ली और सीएसके में क्या खास है। तो दिल्ली ने जो अभी तक अपने आईपीएल के दौरान पिछले चार साल में पहले मैचेस खेले हैं, उसमें एक बड़ी ही खास बात है। आखिरी दो साल में उन्होंने बैटिंग फर्स्ट करी, दोनों जीते। उससे पिछले दो साल में दोनों हारे, एक में बैटिंग फर्स्ट करी, एक में बैटिंग सेकंड। लेकिन मैं शायद इस डेटा से इतना ज़्यादा कंक्लूजन आपको ना निकले, लेकिन एक प्लेयर का नाम मेंशन करना चाहूँगा, वो है ऋषभ पंत। ज़रा एक बार देखो पहले मैच में ये परफॉर्मेंस क्या कर रहा हो, इसके साथ के लोग कैसे खेल रहे हैं। ऋषभ पंत इकतीस, स्टार्ट मिल रही है, ध्यान देना इस बात पे। ऋषभ पंत इकतीस, स्टोइनिस का अच्छा परफॉर्मेंस, अश्विन के दो विकेट। 2019 पहला मैच, किसी से भी हो मुझे मतलब नहीं, लेकिन वो टूर्नामेंट का पहला मैच। शिखर धवन, ऋषभ पंत 78 और ईशांत शर्मा दो विकेट। 2018 ऋषभ पंत फिर से 28, अश्विन एक, स्टोइनिस बाईस, ठीक है। और उसके 2017 ऋषभ पंत 57। एक नाम है जो कुछ पॉइंट देके जा रहा है, जो 25-30 पॉइंट आपको बैटिंग में दे रहा है। ये फिर से कह रहा हूँ, ये ज़रूरी नहीं आज भी इतने ही दे, प्रोबेबिलिटीज़ पे काम कर रहे हैं। आज कम भी दे सकता है, आज जीरो पे भी आउट हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, आईपीएल है, ये सब होगा, लेकिन प्रोसेस फॉलो करना ज़रूरी है जो हम करते आए हैं। इसीलिए चैनल का सक्सेस रेशियो बहुत ज़्यादा है। और मैं अपनी विनिंग दिखाने में विश्वास नहीं रखता, इसलिए आप मेरे स्क्रीनशॉट ज़्यादा देखोगे नहीं, आप लोगों के देखोगे, क्योंकि मैं अपने लिए <laughs> यहाँ नहीं आया, मैं आपके लिए हूँ। तो जो सक्सेस जिसको मिल रही है उसका अगर कुछ भला हो पा रहा है, एक भी चीज़ ऐसी नहीं पता लग रही है, जैसे अब ये एनालिसिस जो कोई नहीं कर रहा, ये हमने इस बार शुरू करा, तो यही डिफरेंस है हम में और बाकियों में जो सिर्फ कॉपी पेस्ट करके आपको खुश कर देते हैं, ज़्यादा शोशाबाजी और हवाबाजी करके, वो हमसे नहीं होती। सीएसके इनका अलग ही रिकॉर्ड है भाई, पहला मैच हारे ही नहीं है ये पिछले तीन साल में, और कैसे चेस करके। एक चीज़ तो पक्की है, सीएसके आज चेस कर रहा है, अगर टॉस जीतता है तो। तो सीएसके चेस करेगा। आखिरी तीन मैच टूर्नामेंट का पहले मैच जितने भी हुए हैं सारे आखिरी तीन साल में, तीनों जीते हैं, तीनों चेस करते हुए जीते हैं। और उसमें कॉमन प्लेयर कौन है? कॉमन प्लेयर ऐसा अलग से नहीं दिखेगा आपको, लेकिन स्पेसिफाई कर दूं, फैफ डू प्लेसी और राइडू, ये कंसिस्टेंट प्लेयर रहे हैं। फैफ डू प्लेसी शायद एक सीज़न नहीं थे और इसलिए उनका नाम ज़्यादा आपको दिखेगा नहीं, लेकिन उसके अलावा जडेजा दो विकेट, चाहार दो विकेट, सैम करन एक, डीजे ब्रावो एक, जडेजा फिर से दो विकेट, और जडेजा के इस मैच में एक विकेट भी नहीं था, लेकिन डीजे ब्रावो का परफॉर्मेंस बैटिंग से, और राइडू का हर बार स्टार्ट है 28, 71 और 22, फैफ डू प्लेसी 58। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है, राइडू शायद पहले दूसरी टीम के लिए भी खेले होंगे, लेकिन पॉइंट ये है कि आपको ये यहाँ ध्यान देना है कि ये पहले मैचेस के रिकॉर्ड हैं, अभी हम वेन्यू और उस पर भी चल रहे हैं। लेकिन अगर कुछ आपको अंदेशा लग रहा है तो मैं मैं आपको एक समराइज फॉर्म में बताऊं तो ऋषभ पंत स्मॉल लीग में एकदम बेहद ज़रूरी पिक है। राइडू को भी हम लेके चलेंगे, लेकिन हम स्मॉल लीग में ऋषभ पंत को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। राइडू के साथ मुझे लगता है फैफ डू प्लेसी एक अच्छे ऑप्शन है। फील्डिंग में भी आपको एक दो कैच दे देते हैं, अगर आपको याद हो बाउंड्री लाइन पे खड़े होते हैं, और एक वो बेहतरीन ऑप्शन है। और आ, बाकी हम आगे वेन्यू और उससे निकालते हैं। तो वेन्यू पे क्या चल रहा है भाई, वानखेड़े अच्छा खासा हाई स्कोरिंग वेन्यू रहा है, ये हाईएस्ट देख सकते हो जो बता रहा है 2019 का हाईएस्ट 244 रन। दोनों टीम कैसे खेली है, दिल्ली के लिए ये उतना अच्छा नहीं रहा क्योंकि दिल्ली मानी जाती है अपनी ईडन गार्डन फिरोज शाह कोटला में खेलने के लिए, जो अब अरुण जेटली स्टेडियम है। लेकिन अब वो जो फास्ट बॉलर खेलते हैं, जो जिनका असली फ़ायदा वानखेड़े का मिलना था, वो क्वारंटीन में है, तो इसका मतलब है इनको थोड़ा सा अपना बेंच स्ट्रेंथ आज चेक करने का मौका मिलेगा। एक बार क्यों मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपसे कि सीएसके आज थोड़ा सा कुछ कर सकती है अलग, ज़रा देखो सीएसके पहले मैच में क्या करना चाहती है, चेस, ठीक है। अब सीएसके ने सीएसके जो भी करना चाहती हो, जरा एक बार ग्राउंड के रिकॉर्ड देखते हैं। पहला मैच जो अभी 20 जनवरी 2021 हुआ, इससे देखते जाओ ज़रा।
Mumbai won by five wickets, Haryana won by four run, one one, ठीक है, बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड एक एक बार जीती है। फिर देखो Haryana won by five wickets, chase कर रहा था Haryana, Pondicherry won by six wickets chase कर रही थी, फिर से Pondicherry win by four wicket chase कर रही थी, फिर Kerala won by six wickets वो भी चेस कर रहा था, फिर Kerala won by eight wicket वो भी चेस कर रहा था, और फिर Delhi won by six wicket, Kerala won by six wicket, और फिर आप और नीचे जाओ तो आपको एक फर्स्ट बैटिंग दिखेगा और एक और। तो टोटल ग्यारह में से आठ मैचेस ऐसे हैं जो चेस करके जीते गए हैं। और पिछले अगर आप आ, मैं आपको बोलूँ पिछले जनवरी से, ये जो कौन सी जनवरी है, ट्वेल्थ जनवरी, नौ में से आठ मैच चेजिंग करते हुए जीते हैं। पिछले नौ में से आठ मैच चेजिंग साइड ने जीते हैं। और सीएसके को क्या पसंद था? चेजिंग, जो आपने ऊपर देख ली, ठीक है। उनमें से भी कोई ग्राउंड पे क्या कैसा कर रहा है तो आप देख सकते हो राइडू का परफॉर्मेंस। हरिशंकर रेड्डी, इस प्लेयर को ध्यान देना ज़रा, ये प्रैक्टिस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस, बॉलिंग डिसेंटली कर रहा था। ललित यादव एक ऐसा प्लेयर है जिसके बारे में मैंने आपको बार बार अपने प्रैक्टिस स्क्वाड एनालिसिस वीडियो में बताया, अब खिलाते हैं कि नहीं हमें नहीं पता। और एक और प्लेयर कौन था, लुकमान मेरीवाला। ये कुछ प्लेयर्स हैं जो हमने स्क्वाड एनालिसिस में डिस्कस करें, तो उस पर ध्यान देना। और शिखर धवन भी यहाँ खेल चुके हैं, अभी सेवेंटी सेवन बना के गए, रॉबिन उथप्पा नाइन्टी वन। मैं आपको अपनी टीम दिखाऊंगा, आपको समझ आएगा मेरा कॉन्सेप्ट किधर जा रहा है और मैं कहाँ आपको मतलब मुझे क्या लग रहा है कि कहाँ से आ, क्या टीम फॉर्म हो सकती है। जैसे मैंने कहा Mumbai Indians pacer friendly wicket रहता है नॉर्मल सिनेरियोज में, तो दोनों इनिंग के पेसर आपके पास रहने चाहिए, एक आध स्पिनर जो एंड में बॉलिंग कराए, क्योंकि आज ऐसा हो सकता है। अब हम पावर प्ले का विकेट एनालिसिस देखेंगे तो मैं आपको सीधा समरी बता देता हूँ। समरी ये है कि फर्स्ट इनिंग में 72 परसेंट, सेकेंड इनिंग में 81, सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा ज़्यादा है। आ, कल जैसे हंड्रेड परसेंट था वो तो नहीं है, कल सेकेंड इनिंग में गिरेगा ही गिरेगा और फिर से गिरा, फर्स्ट इनिंग में भी गिरा, आज थोड़ा सा कम सक्सेस रेशियो है पावर प्ले में विकेट गिरने का, मतलब पहले छः ओवर में कितना विकेट, एक भी विकेट बेयर मिनिमम एक विकेट गिरता है कि नहीं, मतलब एक ओपनर कोई फेल होता है कि नहीं, ये हम एनालिसिस करते हैं जो आपके सामने परसेंटेज वाइज है। तो ये आपको खास बात बतानी थी। और ग्राउंड पे रिकॉर्ड कैसा है, राइडू जी का ट्वेंटी का एवरेज है, रायना फोर्टी टू, रायना वापस है, रॉबिन उथप्पा, इस प्लेयर को ज़रा आपको ध्यान देना है जीएल के लिए खासकर। और उसके बाद बाकी एज ऑलवेज बॉलिंग में ड्वेन ब्रावो प्रैक्टिस मैच में दो विकेट लेके आ रहे हैं, शार्दुल ठाकुर इंडिया के लिए परफॉर्म करके आ रहे हैं, हरिशंकर रेड्डी जो मैंने कहा अच्छा कर रहे थे जितना हमने देखा है अभी तक प्रैक्टिस में, और जडेजा एवरेज थोड़ा ज़्यादा है, उतना बेहतरीन परफॉर्मेंस नहीं है। DC के लिए शिखर धवन यहाँ अच्छा खेल चुके हैं, रहाणे यहाँ अच्छा खेल चुके हैं, और ऋषभ पंत पूरी टीम में से सबसे हाईएस्ट एवरेज रखते हैं इस वेन्यू पे। पूरा सिंक में चल रही है अभी तक जितनी भी चीज़ें बताई हैं, क्यों ऋषभ पंत ज़रूरी हैं इसलिए, ठीक है। उसके बाद बॉलिंग से देखोगे तो यहाँ पे स्ट्राइक रेट लुकमान मेरीवाला का काफ़ी अच्छा है, ग्यारह का। अश्विन है एवरेज 29, स्ट्राइक रेट इक्कीस के साथ, ईशांत शर्मा है और रबाडा है नहीं। तो इसमें से अगर आप मुझसे पूछोगे मैं अश्विन को तो शायद लेके जाऊंगा, क्योंकि मुझे लगता है डेथ बॉलर DC के पास कोई नहीं है, या तो वो स्टोइनिस से कराएंगे या वो अश्विन से सोलह सत्रह अठारह ओवर कराने की कोशिश करेंगे, तो ऐसा ही हो सकता है और शायद काम आ जाए ये बात। और अगर आप इनिंग वाइज एनालिसिस देखोगे तो आपको दिखेगा रॉबिन उथप्पा के 91, 40, 21, 33, 54, काफ़ी ज़्यादा हैं भाई, काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस है रॉबिन उथप्पा का इस वेन्यू पे। और उसके अलावा बाकी सब ठीक ठाक से हैं, शार्दुल ठाकुर के विकेट्स हैं, पिछले छः या सात मैच में पाँच में एक एक विकेट एटलीस्ट है। ऐसा ही ड्वेन ब्रावो का है, विकेट्स तो हैं ही और थोड़े बहुत रन भी हैं। दीपक चाहर का एक इनिंग छोड़ के सब इनिंग्स में विकेट है और मोइन अली के भी डिसेंट से परफॉर्मेंस है। तो यहाँ पे मतलब तीन चार सैम्पल साइज ज़्यादा बड़ा है नहीं, तो आपको तीन चार से ही डेटा दिखेंगे जो आपके सामने। ऋषभ पंत अठहत्तर और सैंतालीस ज़बरदस्त पारी खेल रखी है, तीन ही इनिंग्स है। फिर से कह रहा हूँ सैम्पल साइज उतना बड़ा नहीं है, एक मैच में जीरो पे भी आउट हुआ, और यही मैं कह रहा हूँ सब चीज़ें शायद इनके फेवर में दिख रही हैं आपको, आपको लग रहा है अरे क्या मैच है ये, तो सब दिख गया, पूरा मैच आउट हो गया। लेकिन फिर से यही चेतावनी है कि एक मैच में ज़ीरो पे भी गया ना, ये ध्यान देना, ये क्रिकेट है, ठीक है, मेरे कहने से नहीं चलेंगे प्लेयर्स, ये क्रिकेट है बस। हाँ आपको कॉशन कर रहा हूँ, उसके बाद आपको इन्वेस्ट अपने हिसाब से ही करना है, ना मेरी सुनो ना किसी और की, अपना दिमाग लगाओ क्या करना है, आपको डेटा आपके सामने है। उसके बाद शिखर धवन स्टार्ट्स हैं और 43 हाईएस्ट है यहाँ पे। रहाणे जी ने अच्छा खेला, रहाणे जी ने प्रैक्टिस मैच में भी अच्छा खेला, 40 रन 50 रन बनाए हैं और वो मैं आगे बताऊंगा। उसके अलावा उसके अलावा सब कुछ नॉर्मल सही है, कुछ ऐसा तबाही वाला परफॉर्मेंस मुझे दिखा नहीं किसी का। ईशांत शर्मा एक मैच छोड़ के हर इनिंग में विकेट है, ये एक खास चीज़ है। अगर आप ईशांत शर्मा की तरफ देख रहे हो, बॉलिंग लीग में मैं ज़रूर लूँगा, और ये मैच बॉलिंग लीग के लिए इससे अच्छा मैच नहीं है, क्योंकि इसमें ऐसे दो प्लेयर नहीं है जो क्रेडिट ख़राब कर सकते थे और जो आपकी टीम का हुलिया चेंज कर सकते थे, दो तीन प्लेयर नहीं है, तो आप बहुत आसानी से बॉलिंग लीग जो BalleBaazi की है वो ट्राई कर सकते हो, करना ज़रूर, मैं इतना ही रिकमेंड कर सकता हूँ। और ललित यादव का इस वेन्यू पे ट्वेंटी प्लस चार बार खेले और चारों बार बीस प्लस बनाए और विकेट्स के साथ हर इनिंग में, जो बताता है उनको ये वेन्यू कितना पसंद है। तो जैसे मैंने कहा ऋषभ पंत स्मॉल लीग का, और सरप्राइज प्लेयर में सबसे बड़े सरप्राइज प्लेयर मुझे लगते हैं ललित यादव अगर खेलते हैं, अदरवाइज फिर हरिशंकर, और इसी ऑर्डर में फिर के एम आसिफ अगर खिलाए जाते हैं तो। अब नॉट टू मिस प्लेयर्स में से ये पूरा लॉट है, जिसमें से जैसे मैंने कहा आपको पहले बता दिया, बस Differential Pick इधर रहाणे की तरफ एक बार देख लेना और इधर उथप्पा की तरफ। ये ऐसे ऐसे चॉइसेस हैं जो कम लोग लेंगे। और अगर जीएल में देख रहे हो तो शॉ धवन एज ऑलवेज हिट और मिस कैटेगरी में हमेशा रहते हैं मेरे लिए। और यहाँ से आप सुरेश रैना, क्योंकि शायद बॉलिंग भी करा सकते हैं, सुरेश रैना रायडू, जैसे ऊपर धवन शॉ, यहाँ रैना रायडू, ये ऐसे चॉइस हैं जो थोड़े से रिस्की रहते हैं लेकिन इम्पैक्टफुल प्लेयर हैं, चेंज कर सकते हैं अपने दिन में। बाकी बॉलिंग फर्स्ट बैटिंग फर्स्ट जो लिखा हुआ है ध्यान दे देना, मार्कस स्टोइनिस खासकर तब जब वो पहली इनिंग में बॉलिंग कर रहे हो, डेथ में बॉलिंग करते हैं नॉर्मली, और पता लग जाएगा उनसे कितनी बॉलिंग कराई जाएगी। और शार्दुल ठाकुर बॉलिंग फर्स्ट में काफ़ी अच्छे रहे हैं डीजे ब्रावो के साथ, ठीक है। मोइन अली रविंद्र जडेजा बैटिंग ऑर्डर पे, हाँ प्रैक्टिस मैच में सी एस के ने मोइन अली को ओपन भी कराया है, तो पता नहीं मोइन अली किस जगह खेलेंगे, वो बहुत कुछ डिसाइड करेगा। अगर सातवें नंबर पर खेलेंगे तो शायद हम कम लें, लेकिन अगर पहले नंबर पर खेलेंगे बहुत बड़े प्लेयर हो जाएंगे हमारे लिए, ठीक है।
हेड टू हेड CSK आगे अभी तक, लेकिन आखिरी पाँच में से जो दो मैच आ रहे हैं वो पिछले सीजन में सीएसके ने DC से हारे हैं, तो अंदेशा है ऐसा कि DC अच्छा खेलने लग गई है, लेकिन अब DC के मेन प्लेयर्स नहीं है और सीएसके अभी फुल उसमें दिख रही है, फुल स्क्वाड है उनका पूरा अवेलेबल, तो मुझे थोड़ा सा कहीं अंदेशा हो रहा है सीएसके अगर चेस कर रहा है तो सीएसके मैच जीत रहा है, ऐसा लग रहा है। और अगर आप हेड टू हेड एनालिसिस भी देखोगे, धोनी, रैना, फैफ डुप्लेसी और अंबती, ये सब अच्छा करते हैं DC के अगेंस्ट में। बॉलिंग से ड्वेन ब्रावो सबसे अच्छा करते हैं, उसके अलावा स्ट्राइक रेट वाइज भी उनका सबसे अच्छा स्ट्राइक रेट है। फिर आते हैं दीपक चाहर और रविंद्र जडेजा। सामने से शिखर धवन साठ का एवरेज बहुत पसंद है उनको, पिछली बार इकलौती जो हंड्रेड अभी तक शिखर धवन ने मारी है वो भी सीएसके के अगेंस्ट में ही मारी है। ऋषभ पंत चौवालीस का एवरेज बहुत बढ़िया है, कंसिस्टेंट है। वेन्यू पे थर्टी सेवन, यहाँ फोर्टी फोर और फर्स्ट मैच का परफॉर्मेंस सब अच्छा है। फिर से ओवरऑल ठीक दिख रहे हैं ये यहाँ पे पिक्चर में। और बॉलिंग से अमित मिश्रा देखते हैं खिलाए जाते हैं कि नहीं, अदरवाइज उमेश यादव ने प्रैक्टिस मैच में दो विकेट लिए और कुछ बैटिंग से भी थोड़ा बहुत हलचल करी, खिलाए जाएंगे क्योंकि ऑप्शन है नहीं टीम के पास ज़्यादा। तो आ, एक बार देख लेते हैं आखिरी पांच मैचेस में क्या हुआ। तो आखिरी पांच मैचेस जो हेड टू हेड हुए हैं उसमें DC ने एक बार पांच विकेट से मैच जीता था चेस करते हुए, और उसके अलावा DC चालीस रन से मैच जीता है बैटिंग फर्स्ट करते हुए। ये पिछले सीजन का है जिसमें मैंने आपसे कहा शिखर धवन वन जीरो वन और उससे पहले पृथ्वी शॉ और ऋषभ पंत का स्कोर है, और शिखर धवन उस मैच में भी थर्टी फाइव बना चुके थे। ठीक है, आ, नाम अगर एक कॉमन दिख रहा है आपको कोई सीएसके की तरफ से तो वो फैफ डुप्लेसी फोर्टी थ्री और फिफ्टी एट, और उसके अलावा अंबती रायडू एक मैच के फोर्टी फाइव। तो अब एक बार जल्दी से ये देख लेते हैं कि हेड टू हेड का परफॉर्मेंसेस क्या हैं। तो इनिंग वाइज आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, टाइम होगा तो ज़रूर देखना, बाकी बहुत सारा डेटा है तो आगे भी काम आएगा ये, लेकिन आपको एक बंदे का परफॉर्मेंस ज़रूर देखना है, वो है फैफ डुप्लेसी। ज़रा इधर नज़र घुमाओ और देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ इनिंग्स, पंद्रह से नीचे का स्कोर नहीं, मतलब पंद्रह पॉइंट तो आपको दे के ही गए और पंद्रह में भी एक दो बाउंड्री लगा दी तो और ज़्यादा। उसके बाद एक अगर पंद्रह हटा दो तो बीस से नीचे का कोई स्कोर नहीं, और फिर पच्चीस और फिर तीस, मतलब इतनी कंसिस्टेंसी मैंने बहुत कम लोगों में देखी है। फैफ डुप्लेसी अच्छे ऑप्शन है, जनता ने भी उनको कैप्टन बना रखा है और लॉजिकल भी लग रहा है यहाँ से। रैना भी बॉलिंग कराएंगे तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, और धोनी बैटिंग फर्स्ट करते हुए खास अच्छे स्कोर दिख रहे हैं यार ये फिफ्टी थर्टी फिफ्टी थर्टी, लेकिन अब फॉर्म क्या है किसी को नहीं पता, वही जानते हैं और वही देखेंगे क्या होता है। अंबती रायडू फोर्टी फाइव फिफ्टी और फोर्टी वन, या तो हिट और मिस में ही आ जाते हैं, तीन मैच में नहीं चले और तीन मैच में फिफ्टी मार दी सीधा, तो उसी कैटेगरी में आ जाते हैं। ड्वेन ब्रावो बॉलिंग सेकंड में यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस दिख रहा है, ऊपर बॉलिंग फर्स्ट में भी था, तो हमारे लिए बेसिकली मस्ट पिक हो जाते हैं दोनों सिनेरियोज में। दीपक चाहर एक इनिंग छोड़ के हर इनिंग में विकेट है और उसके अलावा कुछ खास और दिख नहीं रहा। ऋषभ पंत बता चुका हूँ मैं इनका रिकॉर्ड भी, और ये इनिंग वाइज परफॉर्मेंस भी कुछ अलग नहीं है, सेम सिमिलर सा है। और शिखर धवन भी बहुत ज़बरदस्त खेल रखे हैं पिछले तीन चार इनिंग्स इस साइड के अगेंस्ट में। और रविचंद्रन अश्विन के पास विकेट्स काफ़ी हैं, पहले सीएसके के लिए खेलते थे लेकिन विकेट्स हैं, तो ओवरऑल विकेट्स अच्छा है, अच्छा करा है उन्होंने।
पॉसिबिलिटी है, मैंने इतना देखा है, नोटिस जो किया है, स्टोइनिस से काफ़ी बॉलिंग कराई गई, जो मुझे लगता है कि शायद स्टोइनिस को ही डेथ में कराई जाएगी, लेकिन देखते हैं टीम क्या डिसाइड करती है। अश्विन को यूज़ तो ज़रूर करा जाएगा, या तो पावर प्ले में शुरुआत में डाला जाएगा क्योंकि उथप्पा को उन्होंने बहुत बार विकेट ले रखा है, या फिर वो करके एक आध ओवर करके फिर एंड में भी भेजा जा सकता है। उमेश यादव एक बार भी विकेटलेस नहीं रहे, एक विकेट तो वो लेके ही निकले। तो मेरे लिए कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है हेड टू हेड एनालिसिस का, सब सिमिलर चॉइसेस हैं। फिर से पंत, फैफ डुप्लेसी ये कंसिस्टेंट प्लेयर्स में से हैं रिकॉर्ड्स के हिसाब से। ब्रावो, स्टोइनिस या रिस्की में है, धवन, अजिंक्य ये जीएल में है। आ, मैंने किसी का नाम मिस किया, हाँ उथप्पा और उथप्पा का नाम मिस किया, यहाँ पे उथप्पा होना चाहिए था। उथप्पा जो एक ऐसे चॉइस है जो आप ट्राई कर सकते हो। अब प्लेयर बैटल में आए तो प्लेयर बैटल में आपको दिखेगा कि अमित मिश्रा ने अच्छा परफॉर्मेंस दे रखा है, अब चार चार बार विकेट ले रखे हैं, और फैफ डुप्लेसी अश्विन पे आउट हुए तीन बार, ये चीज़ देखने वाली है। एमएसडी को ज़्यादा लोगों ने इतना दुखी नहीं करा है, लेकिन अंबाती रायडू को अश्विन ने और मिश्रा ने, बेसिकली स्पिनर्स ने दिक्कत दी है थोड़ी सी, और उथप्पा को तो भाई बनी बना के रखा है अश्विन ने, छः बार आउट किया उथप्पा को और मिश्रा ने चार बार। तो मतलब देखते हैं मिश्रा जी खेल रहे हैं कि नहीं, लेकिन अश्विन ने तो गजब परफॉर्मेंस दिया उथप्पा के अगेंस्ट में। रविंद्र जडेजा को भी मिश्रा जी ने चार बार आउट कर रखा है। लेकिन उल्टा जाएँ और एक चीज़ देखें तो बहुत ही प्री डोमिनेंट एक चीज़ है, पृथ्वी शॉ वर्सेस दीपक चाहर। पिछली बार भी आउट होते होते बचे थे, नहीं तो पांच बार ऑलरेडी आउट हो चुके हैं, छः इनिंग्स में पांच बार। और क्या लोगे भाई, कितने ज़्यादा कितनी बार विकेट लेंगे पृथ्वी शॉ का। तो ऐसा कुछ हो रखा है। शिखर धवन सबके साथ डिसेंट है, ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अजिंक्य रहाणे दीपक चाहर के अगेंस्ट में चार बार ये भी आउट हो चुके हैं, तो इनको भी थोड़ा सा आ, देखना है क्योंकि ये लेट आएंगे। अगर ये ओपन करते हैं तो सिनेरियो अलग है। मैं अभी तक सोच के चल रहा हूँ कि ये वन डाउन आ रहे हैं या फिर टू डाउन नीचे आ रहे हैं बेसिकली। और उसके बाद स्टीवन स्मिथ थोड़ा बहुत जडेजा के अगेंस्ट में, तो स्मिथ भी हैं अगर आप भूल गए हो, स्मिथ ने भी अच्छा डिसेंट खेला था प्रैक्टिस मैच में। स्मिथ या रहाणे में से कोई एक ही खेलने वाला है। हाँ, अब ये प्लेयर्स क्या करके आ रहे हैं। पृथ्वी शॉ धमाका करके आ रहे हैं विजय हजारे में, भाई रन ही रन बना के आ रहे हैं। स्टीवन स्मिथ भी अच्छा खेल के आ रहे हैं, ऋषभ पंत ऑलरेडी, और रॉबिन उथप्पा पिछहत्तर के पिछहत्तर के एवरेज से खेल के आ रहा है भाई बंदा, एक सौ इकतीस का। रॉबिन उथप्पा को रखा गया इसीलिए मुझे लगता है वो ओपन करेंगे और धमाकेदार उनको फ्री लाइसेंस दिया जाएगा कि भाई मारो, जो होगा देखा जाएगा। ऐसा ही होगा उथप्पा के साथ। और पुजारा को रखा गया, लेकिन शायद जगह बनती दिख नहीं रही है, बाकी आज ही पता लग जाएगा क्या होने वाला है। तो ये था सारा स्क्वाड। अब स्क्वाड आ जाएगा टेलीग्राम पे। तो भाई ये है मेरी टीम। अब मेरी टीम में खास बात क्या है, मेरी टीम में खास बात है बैट्समैन की भरमार। सात बैट्समैन दिख रहे हैं आपको, इनमें से एक बैट्समैन आप अपने आप चेंज कर सकते हो, जैसे रहाणे छोड़ा और नीचे किसी को ले लिया, उथप्पा छोड़ा या किसी और को ले लिया, ऐसा मैं भी कर सकता हूँ। लेकिन मैं आपको अभी बता दूँ कि टोटल मेरे इस लॉट में पाँच तो रहने ही वाले हैं प्लेयर्स, क्योंकि मुझे लगता है एमआई में स्कोर बनेगा ज़्यादा और बनना भी चाहिए, वेन्यू है वैसा, और उस लिए और चेज भी हो सकता है, तो जिस वजह से मैं पांच बैट्समैन तो पक्का ही लेके जाऊँगा, और कुछ बैटिंग ऑलराउंडर अगर हुए तो जैसे स्टोइनिस।
तो आप मेरी तरफ शायद चार चार बॉलर देखो और सात बैट्समैन, ऐसा हो सकता है। इस टीम में मैं शायद एक दो ही चेंज करूंगा, ज़्यादा नहीं। लेकिन इस टीम में आप देखोगे तो ब्रावो और ठाकुर जो डेथ बॉलर हैं, अश्विन जो पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, लेकिन यहाँ से स्टोइनिस है, तो एक DC का मुझे कोई ईशांत शर्मा शायद लेना पड़ जाए, तो मैं एक आध प्लेयर यहाँ से चेंज करके एक प्लेयर ये ले सकता हूँ। जनता ने क्या किया, जनता ने भी ऑलमोस्ट यही किया है, बस जनता ने ऑलराउंडर वही चार बैट्समैन और एक कीपर लिया है, लेकिन स्टीवन स्मिथ को ले रखा है और जनता ने उथप्पा को नहीं लिया, तो वो एक चीज़ है। मैंने अगर आप ध्यान दिया हो, मैंने उथप्पा को ले रखा है, तो बस मेरे में ये चेंज है। और मैंने राइडू को ले रखा है, जनता ने उनको भी नहीं लिया है। मुझे ये बॉलिंग लीग के लिए मैच ज़बरदस्त लगता है, मिस नहीं करने लायक है। उमेश यादव, अश्विन और ठाकुर हैं। अभी उमेश यादव और ईशांत शर्मा किसी को भी ले सकते हो, और सामने से यहाँ जडेजा ले सकते हो किसी एक की जगह, ब्रावो या चाहर की जगह। तो ये आ, मुझे बॉलिंग लीग काफ़ी बेटर लग रही है इस मैच की, जो और जो अच्छा लगता है मैं आपको बता ही देता हूँ। तो I hope आप वीडियो पसंद करके देख लोगे जितना देख पाओ। ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। टेलीग्राम लास्ट मिनट अपडेट के लिए पहुँच जाना FantasyArena, fifty two thousand plus लोग हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। All the best.